राजनीति विज्ञान विषय में आज हम प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, सहायक अध्यापक नागरिक शास्त्र, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान, यूजीसी नेट, स्टेट सेट और ऐसे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजनीति विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। पहला बहुविकल्पी प्रश्न है, नागरिकता की अवधारणा में किसने दासों को बाहर रखा? इसके विकल्प हैं प्लेटो, अरस्तु, हॉब्स, ऑस्टिन। इसका सही उत्तर है अरस्तु। अरस्तु ने दासों को नागरिकता की श्रेणी से बाहर रखा है, वह दासों को नागरिक नहीं मानता था। दूसरा प्रश्न है, किसे सभी सामाजिक संस्थाओं में सबसे शक्तिशाली माना जाता है? यानी कि इन चारों में से हमें बताना है कि कौन सबसे शक्तिशाली संस्था है। पहला है राष्ट्र, दूसरा है समाज, तीसरा है राज्य, चौथा है न्यायतंत्र। इसका सही उत्तर है राज्य। राज्य को इन सभी सामाजिक संस्थाओं में सबसे शक्तिशाली माना जाता है। जब हम राज्य की बात करते हैं तो राज्य से तात्पर्य है भूभाग, जनसंख्या, सरकार, संप्रभुता। जब ये चारों तत्व मौजूद होते हैं तो वह राज्य कहलाता है और राज्य जो है अपने आप में एक शक्तिशाली संस्था मानी जाती है। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आधुनिक राजनीतिक विज्ञान का लक्षण नहीं है? इसके विकल्प हैं, पहला है शक्ति का अध्ययन, दूसरा है मूल्य प्रधान अध्ययन, तीसरा है मानवीय क्रियाओं का अध्ययन, चौथा है अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन। जब हम आधुनिक राजनीतिक विज्ञान की बात करते हैं तो उसमें शक्ति का अध्ययन, मानवीय क्रियाओं का अध्ययन और इंटरडिसिप्लिनरी यानी कि अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन देखा जाता है। लेकिन मूल्य प्रधान अध्ययन की जो विशेषता है यह परंपरागत राजनीति विज्ञान की है। इसलिए यहाँ पर विकल्प क जो है मूल्य प्रधान अध्ययन यह आधुनिक राजनीति विज्ञान का लक्षण नहीं है। चौथा प्रश्न है, राजनीति विज्ञान का संबंध राज्य तथा उसके साधन सरकार से हैं। इसके विकल्प हैं, यह किसने काम बताना है, फिर दोबारा मैं पढ़ रहा हूं इसको। राजनीति विज्ञान का संबंध राज्य तथा उसके साधन सरकार से हैं। यह कथन किसका है? इसके विकल्प हैं गार्नर, सिले, डिमॉक, अरस्तु। यह प्रसिद्ध कथन डिमॉक का है। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। पांचवा प्रश्न है, निम्न में से किसने राजनीति विज्ञान को शक्ति के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है? इसके विकल्प हैं बेंटले, लिकॉक, लास्की, कैटलिन। इसका सही उत्तर है कैटलिन। कैटलिन ने राजनीति विज्ञान को शक्ति के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया है।
छठा प्रश्न है, निम्न में से कौन से एक अरस्तु के विचार ने मैकियावेली को प्रभावित किया? इसके विकल्प हैं, पहला है नैतिकता और राजनीति का पृथक्करण, दूसरा है ऐतिहासिक विधि, तीसरा है राज्य मनुष्य समुदाय का उच्च संगठन है, चौथा है उपरोक्त सभी। मैकियावेली को जिन विचारों ने प्रभावित किया उनमें पहला जो प्रमुख था वह था नैतिकता और राजनीति का पृथक्करण, फिर उसके बाद राज्य को मनुष्य समुदाय का उच्च संगठन मानना और हिस्टोरिकल मेथड। ये तीनों ही मेथड, ये तीनों ही कथन यहाँ पर ऐसे हैं जो कि अरस्तु से संबंधित हैं और इनको जो है मैकियावेली ने प्रभावित किया है। यानी कि इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है उपरोक्त सभी ने मैकियावेली को प्रभावित किया है और ये सभी विचार अरस्तु और मैकियावेली में कॉमन है। सातवां प्रश्न है, राजनीतिक विचारक जिन्होंने पहली बार समकालीन विश्व में राज्य शब्द का प्रयोग किया था, इसके विकल्प हैं Plato, Rousseau, T S Green, Machiavelli. इसका सही उत्तर है मैकियावेली। मैकियावेली को आधुनिक राजनीतिक वैज्ञानिक माना जाता है और उन्होंने समकालीन विश्व में सबसे पहले राज्य शब्द का प्रयोग किया था। जब हम राजनीतिक विज्ञान के जनक की बात करते हैं तो वह अरस्तु हैं, जब हम आधुनिक राजनीतिक विज्ञान की बात करते हैं तो उसमें मैकियावेली का नाम आता है। आठवां प्रश्न है, किसने कहा कि सख्त एक विशेष प्रकार का प्रभाव है जिसके न पालन करने पर घोर हानियां उठानी पड़ती हैं? इसके विकल्प हैं रॉबर्ट डाहल, मैक्स वेबर, अरस्तु, लासवेल। इसका सही उत्तर है रॉबर्ट डाहल। रॉबर्ट डाहल ने कहा कि सख्त एक विशेष प्रकार का प्रभाव है जिसके न पालन करने पर घोर हानियां होती हैं और अगर हम इसका पालन करते हैं तो हमें लाभ होता है। यहाँ पर विकल्प को रॉबर्ट डाहल इसका सही उत्तर है। नौवां प्रश्न है, राजनीतिक कृतज्ञता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? यानी कि पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन का सिद्धांत किसने दिया? इसके विकल्प हैं Karl Marx, J S Mill, Bosanquet, T H Green. राजनीतिक कृतज्ञता का सिद्धांत टी एच ग्रीन ने अपनी पुस्तक lectures on the principle of political obligation में दिया है। यहाँ पर विकल्प ग इसका सही उत्तर है। इस प्रश्न की आप व्याख्या देख सकते हैं। टी एच ग्रीन ने अपनी पुस्तक lectures on the principle of political obligation में राजनीतिक कृतज्ञता का सिद्धांत दिया है। दसवां प्रश्न है, राज्य परिवारों तथा गांवों का एक समूह है जिसका लक्ष्य एक पूर्ण तथा आत्मनिर्भर जीवन की प्राप्ति है। यह किसका कथन है? इसके विकल्प हैं अरस्तु, प्लेटो, बौदा, एक्विनास। राज्य को परिवारों तथा गांवों का समूह कहने वाला जो विचारक है वह अरस्तु है। वह कहते हैं कि इस समूह ने का जो लक्ष्य होता है वह एक पूर्ण तथा आत्मनिर्भर जीवन की प्राप्ति का होता है। यहाँ पर विकल्प को अरस्तु इसका सही उत्तर है।
ग्यारहवां प्रश्न है, निम्न में से किस तत्व को प्लेटो ने अधिक महत्व नहीं दिया? इसके विकल्प हैं उद्यमिता, उत्पादन, शौर्य, विवेक। प्लेटो ने अपने जो न्याय संबंधित जो पुस्तक है रिपब्लिक, उसमें वह विवेक, शौर्य और उत्पादन की बात तो करते हैं, लेकिन उन्होंने उद्यमिता का सिद्धांत नहीं दिया है। वह मानव आत्मा के को तीन रूपों में देखते हैं, जिसमें वह उत्पादक वर्ग, सैनिक वर्ग और शासक वर्ग की बात करते हैं, उसमें उद्यमिता शामिल नहीं है। इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प क है। बारहवां प्रश्न है, राज्य एक संसार है जिसे आत्मा अपने लिए बनाती है, यह कथन किसका है? इसके विकल्प हैं एमपी फॉलेट, हीगल, प्लेटो, अरस्तु। यह प्रसिद्ध कथन आदर्शवादी विचारक हीगल का है। हीगल ने कहा, राज्य एक संसार है जिसे आत्मा अपने लिए बनाती है। तेरहवां प्रश्न है, किसने कहा कि जो अरस्तु का आदर्श राज्य है वह प्लेटो का द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य है? इसके विकल्प हैं Hegel, T H Green, Sabine, Laski. इसका सही उत्तर है सेवाइन। सेवाइन ने कहा कि जो अरस्तु का आदर्श राज्य है वह प्लेटो का द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य है। चौदहवां प्रश्न है, किसने राजनीति शास्त्र का अध्ययन करने में ज्यामिति, भौतिकी व मनोविज्ञान की मदद ली है? इसके विकल्प हैं John Locke, J S Mill, Rousseau, Hobbes. Hobbes ने अपने राजनीति विज्ञान के अध्ययन में ज्योमेट्री, फिजिक्स और साइकोलॉजी की मदद ली है। यहाँ पर विकल्प घ इसका सही उत्तर है। हॉब्स को राजनीति विज्ञान का गैलीलियो कहा जाता है। जिस प्रकार गैलीलियो ने विज्ञान का प्रयोग किया था, विज्ञान के सिद्धांत दिए थे, ठीक उसी तरह से थॉमस हॉब्स ने भी राजनीति में अपने वैज्ञानिक सिद्धांतों को प्रतिपादित किया है। पंद्रहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? पहला है, राज्य कृत्रिम संस्था है। दूसरा है, राज्य एक स्वाभाविक एवं आवश्यक संस्था है। तीसरा है, राज्य एक अनावश्यक संस्था है। चौथा है, राज्य का व्यक्ति के प्रति कोई दायित्व नहीं है। जब हम राज्य की बात करते हैं तो राज्य का जो विकासवादी सिद्धांत है वह सबसे अच्छा माना जाता है और उसका माना है, मानना है कि राज्य एक स्वाभाविक एवं आवश्यक संस्था है। यहाँ पर विकल्प ख इसका सही उत्तर है, क्योंकि विकासवादी सिद्धांत को सभी राजनीतिकों ने या अधिकतर राजनीतिकों ने सही माना है।
सोलहवां प्रश्न है, हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में मानवीय जीवन, इसके विकल्प हैं एकांकी, निर्धन, निंदनीय, अल्पकालिक था। दूसरा है सामाजिक और सहयोगात्मक किंतु दरिद्र था। तीसरा है एकांकी किंतु शांतिपूर्ण था। चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। हॉब्स के अनुसार प्राकृतिक अवस्था में जो मानवीय जीवन था वह एकांकी था, निर्धन था, निंदनीय था, अल्पकालिक था और उसमें युद्ध की स्थिति बनी हुई थी, यानी कि व्यक्ति का जीवन वहां पर सुरक्षित नहीं था। यहाँ पर विकल्प को इसका सही उत्तर है। सत्रहवां प्रश्न है, किस राजनीतिक चिंतन ने अपनी आत्मकथा में लिखा कि उसकी मां ने जुड़वा बच्चों को जन्म दिया, स्वयं, उसे तथा डर? इसके विकल्प हैं Rousseau, Hobbes, John Locke, Plato. इसका सही उत्तर है थॉमस हॉब्स। थॉमस हॉब्स ने यह कथन उस परिप्रेक्ष्य में लिखा है क्योंकि जब वह अपनी मां के गर्भ में थे तो उस समय इंग्लैंड में गृहयुद्ध चल रहा था और ऐसा माना जाता है कि थॉमस हॉब्स का जन्म अपने नियत समय से पहले हो गया था, इसलिए उन्होंने यह स्टेटमेंट कहा कि उसकी मां ने जुड़वा बच्चों को जन्म दिया, स्वयं उसे तथा डर को। यहाँ पर विकल्प ख इसका सही उत्तर है। अठारहवां प्रश्न है, मनुष्य सॉरी मनु राज्य की उत्पत्ति के किस सिद्धांत के समर्थक थे? इसके विकल्प हैं विकासवादी सिद्धांत, दूसरा है सामाजिक समझौता सिद्धांत, तीसरा है दैवी सिद्धांत, चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। मनु ने राज्य की उत्पत्ति का डिवाइन थ्योरी यानी कि दैवी सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। यहाँ पर विकल्प ग सही उत्तर है। उन्नीसवां प्रश्न है, राजनीतिक चेतना राज्य की उत्पत्ति के सिद्धांत का एक कारक है, यह किस सिद्धांत से संबंधित है? इसके विकल्प हैं शक्ति का सिद्धांत, विकासवादी सिद्धांत, सामाजिक समझौते का सिद्धांत, दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत। राजनीतिक चेतना राज्य की उत्पत्ति का एक सिद्धांत है, यह विकासवादी सिद्धांत के विचारकों का कथन है, यानी कि यहाँ पर विकल्प क विकासवादी सिद्धांत इसका सही उत्तर है। बीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से राज्य की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत सत्रहवीं तथा अठारहवीं शताब्दी में सर्वाधिक लोकप्रिय था? इसके विकल्प हैं दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत, सामाजिक समझौते का सिद्धांत, ऐतिहासिक सिद्धांत, शक्ति सिद्धांत। सत्रहवीं और अठारहवीं सदी में सामाजिक समझौते का सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति का सर्वाधिक लोकप्रिय सिद्धांत था, यानी कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी। इसमें हॉब्स, लॉक, रूसो ने अपने विचार प्रतिपादित किए। ये विचार सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में आए थे और ये सभी विचार सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी से संबंधित हैं।
इक्कीसवां प्रश्न है, यदि न्याय व्यवस्था ना हो तो राज्य लुटेरों की टोली बन जाता है, यह किसका कथन है? इसके विकल्प हैं प्लेटो, अरस्तु, जॉन लॉक, सेंट ऑगस्टाइन। यह कथन सेंट ऑगस्टाइन का है। उन्होंने कहा यदि न्याय व्यवस्था ना हो तो राज्य लुटेरों की टोली बन जाता है। यहाँ पर विकल्प घ सही उत्तर है। बाईसवां प्रश्न है, निम्न में से किसने घोषित किया कि न्याय औचित्यपूर्ण है? इसके विकल्प हैं Lord Bryce, A B Dicey, John Rawls, Plato. न्याय को औचित्यपूर्ण घोषित करने वाले विचारक जॉन रॉल्स हैं। उन्होंने अपनी पुस्तक the theory of justice में न्याय की औचित्यपूर्णता पर विचार व्यक्त किया है। तेईसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा उपागम इस विश्वास पर आधारित है कि आर्थिक आधार वैचारिक तथा राजनीतिक अधिसंरचना को निर्धारित करता है? इसके विकल्प हैं ऐतिहासिक भौतिकवाद, संस्थावाद, व्यवहारवाद, खेल सिद्धांत। इसका सही उत्तर है ऐतिहासिक भौतिकवाद। कार्ल मार्क्स ने कहा था कि आर्थिक आधार जो है वह वैचारिक तथा राजनीतिक अधिसंरचना को निर्धारित करते हैं। हिस्टोरिकल भौतिकवाद यानी कि ऐतिहासिक भौतिकवाद जो है वह मानता है कि आर्थिक आधार वैचारिक तथा राजनीतिक अधिसंरचना को निर्धारित करता है। यह कार्ल मार्क्स की जो साम्यवादी व्यवस्था है उससे संबंधित विचार है। चौबीसवां प्रश्न है, किसके संसर्ग ने एम एन रॉय को मैक्सिको में मार्क्सवाद अपनाने के लिए प्रेरित किया? इसके विकल्प हैं Lenin, Elphinstone, Michael Borodin, Karl Marx. यानी कि एम एन रॉय किसके संपर्क में थे या किसके साथी थे मैक्सिको में, जिसके लिए उन्हें मार्क्सवाद अपनाने के लिए प्रेरित किया था? इसका सही उत्तर है माइकल बारोडिन। माइकल बारोडिन के संसर्ग ने एम एन रॉय यानी कि मानवेंद्र नाथ रॉय को मैक्सिको में मार्क्सवाद अपनाने के लिए प्रेरित किया था। पच्चीसवां प्रश्न है, किसने कहा कि राष्ट्रीयता सभ्यता के लिए खतरा है? इसके विकल्प हैं Mahatma Gandhi, Machiavelli, Jeremy Bentham, Rabindranath Tagore. इसका सही उत्तर है रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर ने राष्ट्रीयता को सभ्यता के लिए खतरा बताया है। रविन्द्रनाथ टैगोर इंटरनेशनलिज्म यानी कि अंतर्राष्ट्रीयतावाद के समर्थक थे। छब्बीसवां प्रश्न है, जो नैतिक दृष्टिकोण से गलत है वह राजनीतिक रूप से कभी भी सही नहीं हो सकता है, यह किसका कथन है? इसके विकल्प हैं C Rajagopalachari, M K Gandhi, Jayaprakash Narayan, Ram Manohar Lohia. नैतिक रूप से जो गलत है वह राजनीतिक रूप से कभी भी सही नहीं हो सकता, यह कथन महात्मा गांधी का है। विकल्प ख यहाँ पर सही उत्तर है।
सत्ताईसवां प्रश्न है, मुझे केक खाने का कोई अधिकार नहीं यदि मेरे पड़ोसी को भूखा सोना पड़े, यह किसका कथन है? इसके विकल्प हैं Mahatma Gandhi, Woodrow Wilson, Harold Laski, Lord Bryce. यह कथन अधिकारों से संबंधित है और इसमें सामाजिक और आर्थिक अधिकारों को एक साथ जोड़कर दिखाया गया है और यह प्रसिद्ध कथन हैरोल्ड लास्की का है। विकल्प ग यहाँ पर हैरोल्ड लास्की का सही उत्तर, इसका सही उत्तर है। उन्होंने कहा था कि मुझे केक खाने का कोई अधिकार नहीं यदि मेरे पड़ोसी को भूखा सोना पड़े। कहीं ना कहीं यह आर्थिक अधिकारों से संबंधित और सामाजिक अधिकारों को व्यक्त करने वाला स्टेटमेंट है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, किसने कहा कि उन कानूनों का पालन करना जिन्हें हम स्वयं अपने लिए बनाते हैं स्वतंत्रता है? यानी कि स्वतंत्रता को किसने इस तरह से परिभाषित किया है कि उन कानूनों को का पालन करना जिन्हें हम स्वयं अपने लिए बनाते हैं। इसके विकल्प हैं T H Green, J J Rousseau, Spencer, John Locke. इसका सही उत्तर है J J Rousseau. J J Rousseau Rousseau ने सामान्य इच्छा यानी कि जनरल विल का सिद्धांत दिया था, जिसमें वह कहते हैं कि लोग स्वयं अपने लिए कानूनों का निर्माण करते हैं जिससे उनकी स्वतंत्रता सुनिश्चित हो जाती है। इसका विकल्प जे जे रूसो सही उत्तर है। उनतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन दंड का एक सिद्धांत नहीं है? इसके विकल्प हैं प्रतिशोधात्मक, प्रतिरोधात्मक, सुधारात्मक, वितरणात्मक। जब हम दंड के सिद्धांतों की बात करते हैं तो दंड में प्रतिशोधात्मक, प्रतिरोधात्मक, सुधारात्मक और अवरोधक दंड माने जाते हैं। यहाँ पर जो वितरणात्मक दंड दिया है यह दंड का सिद्धांत नहीं है, इसलिए यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर वितरणात्मक है। इस प्रश्न की आप व्याख्या भी पढ़ सकते हैं। दंड के चार सिद्धांत माने जाते हैं, सुधारात्मक, प्रतिशोधात्मक, प्रतिरोधात्मक, अवरोधक। तीसवां प्रश्न है, राज्य के सप्तांग सिद्धांत का संबंध किससे है? इसके विकल्प हैं आर्थिक व्यवस्था से, सामाजिक व्यवस्था से, राजनीतिक व्यवस्था से, न्यायिक व्यवस्था से। राज्य का जो सप्तांग सिद्धांत है इसमें स्वामी अमात्य जनपद दुर्ग कोष मित्र की बात की गई है, वह राजनीतिक व्यवस्था से संबंधित विचार है। यहाँ पर विकल्प को इसका सही उत्तर है। इकतीसवां प्रश्न है, महात्मा गांधी अपवित्र साधनों के प्रयोग के विरुद्ध थे, इसका कारण दिया है। उनके अनुसार अपवित्र साधन उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायता नहीं करते हैं। पहला कथन, महात्मा गांधी अपवित्र साधनों के प्रयोग के विरुद्ध थे, बिल्कुल सही है। महात्मा गांधी ने साधनों और साध्य दोनों की पवित्रता के ऊपर बात की है। उनका मानना है कि साधन जितने पवित्र होंगे हमारा साध्य भी उतना ही पवित्र होगा। यहाँ पर जो कारण दिया है, क्योंकि उनके अनुसार अपवित्र साधन उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायता नहीं करते हैं। यहाँ पर कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की स्पष्ट व्याख्या कर रहा है। जब हम महात्मा गांधी के अलावा अन्य विचारक जैसे मैकियावेली का अध्ययन करते हैं तो उनका मानना था, यानी कि मैकियावेली का मानना था कि हमारे साध्य, हमें अपने साध्य मिल जाने चाहिए, चाहे हमने किसी भी प्रकार के साधन हम प्रयोग में लाए हैं। लेकिन महात्मा गांधी कहते हैं नहीं, हमारे साधनों में भी पवित्रता होनी चाहिए, तभी हमारा साध्य भी पवित्र होगा। बत्तीसवां प्रश्न है, निम्न में से किसने माना कि कौटिल्य का मंडल सिद्धांत शक्ति संतुलन पर आधारित है? इसके विकल्प हैं Beni Prasad, K P Jaiswal, A S Altair, B A Saltore. Kautilya के मंडल सिद्धांत को शक्ति संतुलन का सिद्धांत मानने वाले विचारक ए एस अल्टेयर हैं। यहाँ पर विकल्प को इसका सही उत्तर है। तैंतीसवां प्रश्न है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व का साधारणतः बहुदलीय व्यवस्था से संबंध होता है। इसका कारण दिया है, इस व्यवस्था में छोटे दलों के लिए कुछ सीट प्राप्त करना आसान होता है। जब हम प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन की बात करते हैं, जिन देशों में बहुदलीय व्यवस्था यानी कि मल्टी पार्टी सिस्टम होता है, वहां पर यह प्रतिनिधित्व चलता है। इस प्रतिनिधित्व का जो मुख्य उद्देश्य होता है वह होता है छोटे दलों के लिए कुछ सीटों को प्राप्त कराना, यानी कि यहाँ पर कथन और कारण दोनों सही हैं। फिर पुनः हम इसको पढ़ते हैं। आनुपातिक प्रतिनिधित्व का साधारणतः बहुदलीय व्यवस्था से संबंध होता है, क्योंकि इस व्यवस्था में छोटे दलों के लिए कुछ सीट प्राप्त करना आसान होता है। यहाँ पर कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की स्पष्ट व्याख्या कर रहा है। चौंतीसवां प्रश्न है, किसने कहा राजनीतिक दल अच्छे या बुरे इस संबंध में सूचना एकत्रित करना वैसा ही है जैसा इस संबंध में विचार करना कि हवाएं और ज्वार भाटे अच्छे होते हैं या बुरे। यानी कि पॉलिटिकल पार्टीज के ऊपर किसने यह बात कही है कि ये अच्छे हैं या बुरे, इस तरह की सूचनाओं को एकत्र करना वैसा ही है जैसे हवाएं और ज्वार भाटे अच्छे होते हैं या बुरे होते हैं। इसके विकल्प हैं Jean Blondel, Laval, Gilbert, Robert Michels. इसका सही उत्तर है लावेल। यह कथन लावेल का है। पैंतीसवां प्रश्न है, आधुनिक दल व्यवस्था का उद्भव प्रथमतः कहाँ हुआ? इसके विकल्प हैं यूएसए, इंग्लैंड, बेल्जियम, भारत। आधुनिक दल व्यवस्था यानी कि पार्टी सिस्टम का उद्भव इंग्लैंड से हुआ था। यहाँ पर विकल्प ख इसका सही उत्तर है। छत्तीसवां प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र के तहत सामूहिक सुरक्षा यानी कि कलेक्टिव सिक्योरिटी का प्रथम प्रयोग किस वर्ष में किया गया था? इसके विकल्प हैं उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पिचासी, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ छप्पन। इसका सही उत्तर है 1950। कोरिया युद्ध के समय सबसे पहले सामूहिक सुरक्षा का प्रथम प्रयोग किया गया था।
सैंतीसवां प्रश्न है, हित समूह पाए जाते हैं। इसके विकल्प हैं केवल लोकतांत्रिक देशों में, पूंजीवादी देशों में, केवल सर्वाधिकारवादी देशों में, सभी देशों में। जब हम इंटरेस्ट ग्रुप की बात करते हैं तो हर देश में, चाहे वो लोकतांत्रिक हो, पूंजीवादी हो, सर्वाधिकारवादी हो, सभी में हित समूह पाए जाते हैं। हाँ, यह अलग बात है कि उन हित समूह की बात सरकारें सुनती हैं या नहीं सुनती हैं, यह अलग बात है, लेकिन जब हम इनके अस्तित्व की बात करते हैं तो ये सभी तरह के देशों में पाए जाते हैं, इसलिए विकल्प घ यहाँ पर इसका सही उत्तर है। अड़तीसवां प्रश्न है, भारतीय संविधान के अंतर्गत धन का केंद्रीकरण किसका उल्लंघन करता है? इसके विकल्प हैं समता का अधिकार का, कल्याण की अवधारणा का, राज्य के नीति तत्व का, स्वतंत्रता के अधिकार का। इसका सही उत्तर है राज्य के नीति निर्देशक तत्व का, क्योंकि राज्य के नीति निर्देशक तत्व यह कहते हैं कि हमको अपने संसाधनों का विकेंद्रीकरण करना चाहिए, यानी कि जितने भी संसाधन मौजूद हैं उन सब का विकेंद्रीकरण होना चाहिए, न कि केंद्रीकरण। इसलिए यहाँ पर विकल्प ग सही उत्तर है। उनतालीसवां प्रश्न है, कथन और कारण का। कथन है, राज्यसभा का विघटन नहीं होता क्योंकि इसका कारण दिया है, उसके एक तिहाई सदस्य हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं। हम जानते हैं कि भारत में जो राज्यसभा है वह एक स्थायी सदन है, जबकि लोकसभा अस्थायी सदन हो, होता है। राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य हर दो वर्ष में सेवानिवृत्त होते हैं। इस तरह से हम देखें तो एक सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। तो यहाँ पर कथन और कारण दोनों सही हैं। पुनः इसको पढ़ते हैं, राज्यसभा का विघटन नहीं होता है क्योंकि उसके एक तिहाई सदस्य हर दूसरे वर्ष सेवानिवृत्त होते हैं। जब एक तिहाई सदस्य हर दूसरे वर्ष में सेवानिवृत्त होंगे तो इतने ही सदस्य पुनः राज्यसभा में आ जाएंगे। इस तरह से राज्यसभा की जो स्थिति होगी या सदस्यों की संख्या होगी वह हमेशा बनी रहेगी और एक तिहाई सदस्य हर दूसरे साल में सेवानिवृत्त होते रहेंगे। इसलिए यहाँ पर कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन की स्पष्ट व्याख्या कर रहा है। चालीसवां प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है? इसके विकल्प हैं अनुच्छेद 100, अनुच्छेद 120, अनुच्छेद 118, अनुच्छेद 108। भारतीय संसद भारतीय संविधान का अनुच्छेद 108 संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान करता है। संयुक्त अधिवेशन साधारण विधेयक में ही होता है, यह धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में नहीं होता है। विकल्प ख इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, प्राकलन समिति यानी कि एस्टिमेट कमेटी के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? इसके विकल्प हैं पांच वर्ष, तीन वर्ष, एक वर्ष, दो वर्ष। एस्टिमेट कमेटी यानी कि प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। यहाँ पर विकल्प ग सही उत्तर है।
बयालीसवां प्रश्न है, भारत की संसद द्वारा आपदा प्रबंधन अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? इसके विकल्प हैं वर्ष 2001, वर्ष 2005, वर्ष 2013, वर्ष 2009। भारत की संसद द्वारा आपदा प्रबंधन अधिनियम वर्ष 2005 में पारित हुआ था। 12 दिसंबर 2005 इसकी सही तिथि है। तैतालीसवां प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा पृथक अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया है? इसके विकल्प हैं अनुच्छेद तीन सौ सैंतीस, अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस, अनुच्छेद तीन सौ बीस, अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस को। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस को अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन करता है। विकल्प घ यहाँ पर सही उत्तर है। चौवालीसवां प्रश्न है, यूएन द्वारा किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष के रूप में मनाया गया था? इसके विकल्प हैं वर्ष 1950, वर्ष 1975, वर्ष 1990, वर्ष 1972। यूएन यानी कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा वर्ष 1975 को अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष के रूप में मनाया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक संवैधानिक निकाय नहीं है? इसके विकल्प हैं यूपीएससी, दूसरा है वित्त आयोग, तीसरा है चुनाव आयोग, चौथा है नीति आयोग। जब हम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी यानी कि संवैधानिक निकाय की बात करते हैं तो यूपीएससी भारतीय संविधान के अनुच्छेद 315 में आता है, वित्त आयोग अनुच्छेद 280 में आता है और चुनाव आयोग अनुच्छेद 324 में आता है। इस तरह से यूपीएससी, वित्त आयोग और चुनाव आयोग ये तीनों ही संवैधानिक निकाय हैं। नीति आयोग संवैधानिक निकाय नहीं है, इसलिए इस प्रश्न का सही उत्तर नीति आयोग है। 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग को रिप्लेस करते हुए, हटाते हुए नीति आयोग की स्थापना की गई थी। छियालीसवां प्रश्न है, भारत में केंद्रीय वित्त मंत्री बजट पेश करता है। इसके विकल्प हैं राष्ट्रपति के सम्मुख, दूसरा है राज्यसभा में, तीसरा है लोकसभा में, चौथा है संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन में। भारत में जो केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं वह बजट लोकसभा में प्रस्तुत करते हैं। बजट के बारे में हम जानते हैं कि बजट का संबंध सीधे जनता के पैसे से होता है और लोकसभा को जनता का सदन कहा जाता है। इसलिए जो वित्त मंत्री होते हैं, चाहे वह किसी भी सदन के सदस्य हो सकते हैं। हम जानते हैं कि जो हमारे केंद्रीय मंत्री होते हैं वह लोकसभा या राज्यसभा किसी भी सदन के सदस्य हो सकते हैं, लेकिन जब बजट प्रस्तुत करने की बात आती है तो वह लोकसभा में बजट प्रस्तुत करेंगे। सैंतालीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति के विशेषाधिकार हैं? इसके विकल्प हैं लोकसभा को भंग करना, प्रधानमंत्री की नियुक्ति करना, संसद के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करना, उपरोक्त सभी। भारत के राष्ट्रपति के विशेषाधिकारों में लोकसभा को भंग करना, जब राष्ट्रपति को ऐसा लगता है कि लोकसभा जो कि निम्न सदन है वहां पर किसी भी दल को बहुमत नहीं है तो वह उसको भंग कर सकता है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति, जब राष्ट्रपति को लगता है कि किसी भी दल को बहुमत नहीं मिला है और वह अपनी विशेषाधिकार से एक किसी भी व्यक्ति को या किसी भी सदस्य को प्रधानमंत्री के लिए नियुक्त कर सकता है, बशर्ते उसको सदन में अपना बहुमत सिद्ध करना होगा। तीसरा है संसद के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करना, यानी कि इन तीनों ही स्थितियों में भारत का राष्ट्रपति विशेषाधिकार रखता है, इसलिए यहाँ पर विकल्प घ उपरोक्त सभी सही है। अड़तालीसवां प्रश्न है, किस संवैधानिक संशोधन ने राज्य के नीति सिद्धांतों का विस्तार किया गया? इसके विकल्प हैं बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन, पैंतालीसवां संविधान संशोधन, पच्चीसवां संविधान संशोधन। इसका सही उत्तर है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। इसमें इस संशोधन के द्वारा भारत के संविधान में जो राज्य के नीति तत्व हैं उनमें 39 क, 39 च और 43 क यानी कि तीन नए अनुच्छेद जोड़े गए थे। इसलिए राज्य के नीति तत्वों का जो विस्तार किया गया था वह बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा किया गया था। उनपचासवां प्रश्न है, नौकरशाही के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? इसके विकल्प हैं, पहला है पद सोपान एवं अनुशासन, दूसरा विवेक का प्रयोग, तीसरा है निश्चितता एवं सरकारी कार्यों में गुप्तता, चौथा है राजनीतिक प्रतिबद्धता। जो ब्यूरोक्रेसी है, ब्यूरोक्रेसी के लिए कहा जाता है कि वह पद सोपान यानी कि हायरार्की और डिसिप्लिन अनुशासन के हिसाब से चलेंगे, वह विवेक का प्रयोग करेंगे, वह निश्चितता एवं सारी जो सरकारी कार्य हैं उनमें गुप्तता रखेंगे, लेकिन वह राजनीतिक प्रतिबद्धता पॉलिटिकल कमिटमेंट के आधार पर नहीं रहेंगे। यहाँ पर विकल्प घ जो है राजनीतिक प्रतिबद्धता यह नौकरशाही का गुण नहीं है। पचासवां प्रश्न है, किसने कहा कि अंतर्राष्ट्रीयता का मार्ग राष्ट्रवाद से गुजरता है? इसके विकल्प हैं R M Hutchinson, A E Zimmern, F L Suma, Martin Kingsley. इसका सही उत्तर है ए ई जिमर्न। ए ई जिमर्न ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीयता का मार्ग राष्ट्रवाद से ही गुजरता है। आज के इस अभ्यास प्रश्न पत्र में हमने एक से लेकर पचास तक के प्रश्नों का अध्ययन किया। इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।